हेलो एवरिवन आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे सेंटेंस देखेंगे जो हम अपने डेली लाइफ में यूज़ करके अपना कम्यूनिकेशन इंप्रूव कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को लिस्ट ऑफ डेली यूज इंग्लिश सेंटेंसेज आज का हमारा पहला सेंटेंस हैाँच डू-आपकी याए कितनी है या पिर आप कितना कमाते हो ये कोशिंद कैया है बहुत ही कौमन है रखम हमयसे किसी से भी पूछते है, how much do you earn, आप कितना कमाते हो, पर personally बताऊं, ये मतलब पूछना सही नहीं है, किसी से भी, कि उसका earning कितना है, कि ये उसका personal matter है, तो कोशिशी करना चाहिए, किसी से भी उसका earning नहीं पूछने का, next sentence देखे, do you study English, क्या आप अंग्रेजी पढ़ते हैं, next, follow me, मेरी पीछे आओ, या फिर मुझे follow करो, that's not right, ये सही नहीं है, अगर कोई कुछ कर रहा है, और आपको लग रहा है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, जैसे suppose कोई पहला ही question किसे से पूछा, how much do you earn, तो आप उसे बोल सकत तो that's not right, मतलब ये सही नहीं है, उससे ऐसा question पूछना, तो that's not right, ये सही नहीं है, are you married, क्या आप शादी सुधा है, can you show me, क्या आप मुझे दिखा सकते हैं, here are some apples, यहाँ कुछ सेब है, आप कुछ भी बोल सकतो, यहाँ कुछ भी बोल सकतो, यहाँ कुछ फल, यहाँ कुछ फलार्स है, यहाँ कुछ क्या है, कुछ आइटम्स है, जो भी आपको लगते हैं, यहाँ कुछ सेब है, यहाँ कुछ सेब है, अगर मैं बोलना चाहो, यहाँ कुछ क्या है, लड़किया है, तो फिर मैं क्या बोलूगी, here are some girls, do you have a phone, क्या आपके पास phone है, बहुत पार ऐसा होता है, कि आपको किसी को important call करना है, और आपके पास phone नहीं है, तो आप किसी strange person से phone क्या करते हो, मांगते हो, तो उसे आप, ऐसे पूछ सकते हो, do you have a phone, क्या आपके पास phone है, next देखते है, she is in the kitchen, वह kitchen में है, what's your address, आपका पता क्या है, यह भी क्या है, बहुत ही common question है, हम हम लोग क्या करते है, यह पूछते है, आपका नाम क्या है, आप कहां रहते हो, आपका पता क्या है, तो what's your address, आपका पता क्या है, the light is on, light चालू है, या फिर light on है, I like sweets, मैं मिठाईया, पसंद करता हो, the sun is up, सुर्योदय हो गया है, Turn off the TV, TV बंद करो, the room is hot, कमरा गर्म है, तो इस तरीके से हमने इस वीडियो में कुछ ऐसे sentence देखें, जो हम अपने daily life में यूज करके, अपना communication इंप्रूफ कर सकते हैं, तो अगर आपने इस वीडियो में कुछ भी नया सीखा, कुछ भी ऐसा sentence सीखा, जो आपको पहले नहीं पता था, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले, थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो,